Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक ऐसे शानदार ज़बरदस्त dessert की रेसिपी जो 15 मिनट में बनकर तैयार हो जाता है और खाने में इतना टेस्टी है जैसे मिल्क केक होती है ना, बिल्कुल उस तरह का रबड़ी का टेस्ट इसमें आपको आने वाला है। रसमलाई वाला फ्लेवर इसमें हम डाल चुके हैं और ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार होने वाला, आपके टाइम की बचत करने वाला dessert आज हम लेकर आए हैं। चलिए शुरू करते हैं इसको बनाने की तैयारी। इसको बनाने में आपको 15 मिनट ही केवल लगेंगे, लेकिन जब आप इसको खाएँगे तो आपको ये ऐसा लगेगा जैसे मार्केट से आपने कोई महँगी चीज़ ली हो और आप उसको खा रहे हों। Easy to make and yummy in taste recipe आज हम बनाने वाले हैं। इसके लिए हमें चाहिए ब्रेड। मैंने वाइट वाले जो ब्रेड होते हैं वो ले लिए हैं। आप इसको वाइट ब्रेड के साथ बनाएँगे तो ये ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अब ब्रेड्स के जो साइड्स होते हैं हमें इनको नाइफ़ की हेल्प से हटा लेना है, क्योंकि ये कड़वापन लाते हैं कि जब हम कोई भी dessert बनाते हैं उसमें, तो इनको हटा देना ही सही रहता है। हमने इनको साइड से रिमूव कर दिया है, इनका ब्राउन वाला पार्ट। अब ये देखिए इस तरह से हमने सारे ब्रेड की साइड्स को हटा देना है, ब्राउन वाला पार्ट। उसके बाद जो वाइट पार्ट बचता है उसको हमने अच्छे से कर लेना है मिक्सर जार से ग्राइंड। ये देखिए कुछ लगभग आधे ब्रेड मैंने ले लिए हैं। इसके बाद हम इसको ग्राइंड करके इस तरह का हमने इसका क्रम्स बना लिया है। देखिए इस तरह से एकदम से खिला खिला बनकर ये तैयार हुआ है। अब इसके लिए हमें चाहिए दूध। दूध हमें लेना है एक लीटर। ये मैंने एक लीटर दूध कढ़ाई में डाल दिया है। इसके बाद में अब हम इसको जब तक ये गर्म होता है इसको चला लेंगे। दो से तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं ये हल्का गर्म हो गया है। अब इसके अंदर जाएगी एक कप शुगर, लगभग 200 ग्राम शुगर मैं इसके अंदर डाल चुकी हूँ। अब इसको करेंगे अच्छे से मिक्स और अब इसमें जैसे ही अगला उबाल आएगा तब हम इसके अंदर जो हमने ब्रेड का क्रम्स तैयार किया है उसको डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से ये dessert खाने में बहुत ही टेस्टी होगा और सब आपसे पूछेंगे ये कैसे बनाया है, बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि ये ब्रेड से बना हुआ है। इसको हम चलाएँगे ताकि नीचे चिपके नहीं। गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखते हुए इसको अच्छे से हमें उबलने देना है पाँच मिनट, ताकि इसके अंदर से ब्रेड का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और एक बहुत ही शानदार, बहुत ही लजीज इसका फ्लेवर निकल कर आए। अब इसका कलर थोड़ा सा प्यारा बनाने के लिए हम इसमें ऐड कर रहे हैं कुछ केसर की पत्तियाँ। अगर आपके पास में हैं तो आप ज़रूर डालिए, अगर आपके पास में नहीं है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। दो से तीन मिनट के बाद ही आप देखेंगे केसर की पत्तियों ने अपना कलर रिलीज कर दिया है और बहुत प्यारा सा लाइट येलो कलर इस पर निकल कर आया है। ये देखिए अब हम गैस के फ्लेम को कर देंगे बंद और जो साइड में भी इसका ये मलाई लगी हुई है उसको भी हटा लेंगे। ये देखिए इस तरह से अब हम इसको रख देंगे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए। उसके बाद में हमने लिया है एक सर्विंग बर्तन। इसके अंदर हम थोड़ा सा नीचे लगभग एक टेबल स्पून के बराबर नीचे इसको डाल देंगे, जो हमने एक तरह से ये रबड़ी बनाकर तैयार की है।
इसके बाद में जो बचे हुए ब्रेड्स थे उसको भी हम इस तरह से इसमें लगा देंगे। इन ब्रेड्स के भी हमने ब्राउन वाली साइड्स को हटा लिया है। ये देखिए, ये पंद्रह मिनट में बनकर तैयार हो जाता है और खाने में बहुत ही बहुत ही टेस्टी। आप इसको झटपट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। जब भी कोई गेस्ट आने वाला हो और आपको कुछ मीठा बनाकर तैयार करना हो तो पंद्रह से बीस मिनट में ये आसानी से बन जाएगा और खाने में तो सब आपकी तारीफें करेंगे ही। ये देखिए, अब इसके ऊपर से हम इसमें डाल देंगे टेबल स्पून भर भर के जो हमने रबड़ी बनाकर तैयार की है, वो इसको अच्छे से हमें कर देना है ऊपर तक फिल। ये देखिए, इस तरह से ये अच्छे से हो चुकी है। अब हम इस पर गार्निश करेंगे अपने पसंदीदा ड्राई फ्रूट्स, जो भी आपको अच्छे लगते हों या जो भी आपके पास में अवेलेबल हों, उनको मैंने बारीक बारीक चॉप करके इस तरह से इस पर गार्निश कर देना है। इससे ये टेस्टी भी लगेगा और देखने में तो खूबसूरत लगेगा ही। ये देखिए, इस तरह से हमने थोड़े से इसके ऊपर बादाम डाल दिए हैं। अब इसके ऊपर हम गार्निश करेंगे थोड़े से बारीक चॉप किए हुए पिस्ता। ये देखिए, आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट हो आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग इसको प्यारा सा बना सकते हैं। पिस्ता भी इसके ऊपर जा चुका है। अब हम डालेंगे इसके ऊपर केसर की कुछ पत्तियां इसको और भी खूबसूरत दिखाने के लिए। ये देखिए, पत्तियां भी हमने इसके ऊपर डाल दी हैं। मैं आपको इसको पास से दिखाती हूँ, ये कितना अच्छा लग रहा है देखने में और यकीन मानिए ये खाने में भी उतना ही टेस्टी है। अब हम इसको रख देंगे फ्रीज में दो घंटे इसको अच्छे से सेट होने के लिए। ये देखिए, दो घंटे के बाद मैं आपको दिखाती हूँ, ये अच्छे से सेट हो चुका है। ये देखिए, अब हम इसको कर लेते हैं कट एक नाइफ की हेल्प से। जिस भी तरह से आप इसको काटना चाहते हैं, ये बहुत ही आसानी से कट जाता है और एकदम से मुंह में घुलने वाला dessert बनकर तैयार हो चुका है। ये देखिए, इसको अपने हिसाब से आप कट कर लेंगे। इस तरह से मैंने इसके चौकोर पीसेस कर लेने हैं। ये देखिए, अब हम इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में जो हमने इसका पीस काट कर तैयार किया है। अब हम आपको इसको बहुत ही पास से दिखाते हैं। ये देखिए, इस तरह से हमने इसकी हेल्प से इसको निकाल लेना है एक दूसरी प्लेट पर। ये बहुत ही सॉफ्ट, आप देख पा रहे होंगे कितना सॉफ्ट ये बनकर तैयार हुआ है। बिल्कुल मलाई के जैसा इसका टेस्ट आने वाला है और मलाई के जैसा ही ये एकदम से सॉफ्ट है। ये देखिए, अभी मैं आपको इसको कट करके भी दिखाती हूँ। देखिए, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही टेस्टी और देखने में तो अच्छा लग ही रहा है। अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट पर। ये देखिए, आपको देखने से ही अंदाज़ा लग रहा होगा ये पंद्रह मिनट के अंदर इतना टेस्टी dessert बनाकर आज हमने आपको दिखाया है। अगर आप ये रेसिपी पहले बना चुके हैं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपने नहीं बनाई है तो आप आज के आज ही इसको ट्राई कीजिए और फिर आप हमको कमेंट करके बताइए कि ये रेसिपी कैसी बनी। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो hit the subscribe button, like, share and subscribe. Thank you for watching.